पूर्णिया के चम्पानगर थाना के सिंग्या गाव में दबंग परोस ने युवक संजीव यदव को गोली मार दी गायल संजीव यदव के भाई सुनिल यदव ने काक की परोसी नयन्यदव हाल ही में जेल से बाहर निकला है वह संजीव यादब को जवरन अपना जमीन बेचने के लिए कह रहा था जिसके लिए संजीव यादब तयार नहीं था इसी बात को लेकर दोनों में विबाद हुआ और उसी नयन यादब ने अपने साथी के साथ मिलकर संजीव यादब को तीन गोली मार दी गोली उनके पाँ उच्छाती और हाथ में लगी है आनन्फानन में उसे GMCH लाया गया फिलाल GMCH में संजीव यादव का इलाज चल रहा है संजीव के भाई सुनील ने का की नयन यादव पहले भी हत्या के मामले में जेल गया है हाली में वह जेल से बाहर आया था सुचना मिलते ही चंपानगर थाना के पुलीस मौके पर पहुंची और जाच में जुट गई है वहीं आरोपी फरार बताया जा रहा है किसने किया फैरिंग नयां कुमार यादव उसका पीदाग नाम रामचंदर यादव नई इनको जिनको बोली लगा है कहा कहा लगा है क्या वज़ा था कारण थी कारण वो जमीन का घर का बगल में वो मांगता था अच्छा बेच दे निकली है हम लोग मन आकर ली दबंग दबंग है वो अच्छा जेल से बार निकला था इतरी और एक आदमी का हाफ सर काट दिया था अब यह जिल से बाहर हुआ कुछ दिल हुआ हुआ है क्या नाम इनका इनका नाम क्या है आपका क्या नाम हुआ है मेरा सुनी लिकाद आपके कौन थे कौन है आई है आई है आई है इतरी इतरी बाहर हुआ है झाल झाल दुला दुलन की सपनों की सजावट के लिए शॉपिंग का एक ही नाम दब बिग शॉप आकर्शक वेडिंग कलेक्शन प्राइडल लहंगा शेरवानी सारी कम्प्लीट लेडिस वियर मैंस वियर और किद्स वियर काली बाडी रोड भट्ता बजार पूर्निया